पहले इसे बता दीजिए क्यों साठ साल जीता है, उसके बाद पढ़ाइए सर। सर जी, सर।
अच्छा ठीक है, ठीक है, पूछ रहे हो इतना तो बता रहे हैं, ध्यान से सुनो। आपका क्वेश्चन क्या है? पहले का इंसान 100 साल जीता था, अब का इंसान 60 साल ही क्यों जीता है? यही तुम्हारा क्वेश्चन है ना। तो भैया पहले का इंसान सौ साल नहीं जीता था, इससे भी पीछे जाओगे ना तो 120 साल, 150 साल औसतन उम्र माना जाता था, औसतन जीवन प्रत्याशा उनकी हुआ करती थी। तो पहले का इंसान 100 साल जीता था, अब 60 साल जी रहा है। इसका कारण क्या है? इसके दो कारण हैं, ध्यान से पहले हमारी बात को सुनो और सुनना पड़ेगा, है ना। देखिए उन्नीस सौ छाछठ सड़सठ में हमारे देश में हरित क्रांति आई थी। हरित क्रांति आने का मतलब क्या है? हरित क्रांति आने का अभिप्राय है देश में यूरिया आई थी। अब जब देश में यूरिया आई तो यूरिया का छिड़काव करके पैदावार को बढ़ाया जा सकता था, लेकिन इस चीज़ से देश का कोई भी कृषक यानी जो किसान लोग हैं वो नहीं परिचित थे। अब उनसे एकाएक कह दिया जाए कि इस बोरे को ले जाओ, इसको खोल करके जितना इसमें माल है उसको क्या करो, छिड़क डालो, तो क्या करेगा वो? क्या बहुत जल्दी सहमत हो जाएगा? नहीं, उसके बारे में जानने पहचानने का प्रयास करेगा। तो वही हुआ कि उस समय के लोग यूरिया का छिड़काव करने से एकदम मना कर दिए। बहुत चिरौरी किया जाता था, सरकार चिरौरी करती थी, सरपंच लोग चिरौरी करते थे, लेकिन किसान अपने खेत में यूरिया का छिड़काव करने पर राजी ही नहीं होते थे। जबरन क्या हुआ कि गवर्नमेंट ने सरपंच के यहाँ यूरिया पहुँचा दिया और आदेश दिया कि रात के समय जब पूरा देश सो रहा होगा ना, उस समय किसानों के खेत में ले जा करके यूरिया का छिड़काव कर लेना। तो इस तरह से छिड़काव किया गया, पैदावार थोड़ा बढ़ गई और बाद में किसानों को बताया गया तो कुछ किसान यूरिया का छिड़काव करना शुरू करिए और देखते देखते हमारा पूरा भारत देश यूरिया के छिड़काव पर डिपेंड हो गया। आज के डेट में क्या है, बिना यूरिया को तो बिना यूरिया के कोई भी फसल पैदा ही नहीं हो पाती है, है ना। बहुत ज़्यादा मात्रा में हम क्या कर रहे हैं, यूरिया का उपयोग कर रहे हैं अपने फसलों में। तो होता क्या है ना कि हमारा पहले देखिए इसका कारण क्या है, होता क्या है कि जो पौधे होते हैं, पौधे जमीन में लगे होते हैं, इनकी जो जड़ें होती हैं मिट्टी में होती हैं, तो इस मिट्टी में डाई एजोट्रोप नाम का डाई एजोट्रोप नाम का जीवाणु पाया जाता है इसमें। साथ ही साथ इसमें नाइट्रोजन, मिट्टी में नाइट्रोजन पाया जाता है और इसमें जो जल होता है शुद्ध जल भी रहता था। तो ये सभी चीज़ें मिट्टी में होती थी, इन्हीं का इन्हीं को पौधा अपने जड़ से शोषित करता था और ऊपर से सनलाइट पाता था, फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस होता था और इसका भोजन बन करके तैयार होता था और इसी को इंसान क्या करता था, खाता था। तो पौधे के लिए यही उपयुक्त है, है ना। इंसान खाता था पहले का पहले का इंसान, लेकिन अब क्या है, अब तो हम धड़ाधड़ इसमें क्या कर रहे हैं, यूरिया का छिड़काव कर रहे हैं। तो डाई एजोट्रोप नाम का जीवाणु कम हो रहा है, नाइट्रोजन की मात्रा कम हो रही है, जल दूषित हो रहा है, तो तीनों की तीनों चीज़ें गंदी हो गई, कम हो गई। तो अब यहाँ पर जो पौधा तैयार हो रहा है उसमें यूरिया की मात्रा ज़्यादा है, क्योंकि हमने यूरिया का प्रयोग करके डाई एजोट्रोप को कम कर दिया, नाइट्रोजन को कम कर दिया, जल को भी थोड़ा सा दूषित कर दिया है ना। तो दूषित हो जाने से अब ये जो पौधा तैयार हो रहा है इसमें भी क्या आ रहा है, यूरिया की मात्रा आ रही है। अब यूरिया का मात्रा आ रही है, इसको इंसान ले जाकर खाएगा। मान ले देते हैं, मान लेते हैं ये पालक का पौधा है, है ना, पालक का पौधा है, इसको इंसान ले जाकर खाएगा, खाएगा, पकाएगा, तल भून करके इसको जब खा लेगा तो पाचन होगा। पाचन होने के पश्चात ये हमारे ब्लड में मिलेगा, ब्लड में मिलेगा तो ब्लड हमारे पूरे शरीर में दौड़ करके हमारे किडनी के पास आएगा। किडनी इसको क्या करता है, प्योर करने का काम करता है, है ना। तो आप जानते हो आपका जो किडनी, तो जानते हो किडनी, किडनी क्या करता है, किडनी हमारे ब्लड को प्योर करने का काम करता है। तो ब्लड को प्योर करने का जो काम है वो किडनी का है। अब ये किडनी पहले तो यूरिया को निकालने में इसको कम मेहनत लगती थी। अब आप बाहर से भोजन ले रहे हो तो भोजन लेकर के यूरिया में उसमें कुछ मात्रा यूरिया की ले रहे हो, तो अब तो आपके शरीर में ज़्यादा यूरिया है, यानी ब्लड में ज़्यादा यूरिया है, तो इसका प्यूरिफिकेशन होगा तो क्या होगा, किडनी को बहुत मेहनत करना पड़ेगा। तो यही किडनी जो सौ साल में ससुरा थक जाता था, है ना, अब वो साठ साल में थक गया। समझो बात को, सौ साल में थकने वाला किडनी साठ साल में क्यों थक गया? क्योंकि इसको बहुत ज़्यादा वर्क करना पड़ रहा है, ओवरलोड काम हो गया है। तो ये एक समस्या हो गई है ना। इसी तरह से आपके शरीर में जितने अंग प्रत्यंग है ना, उनका कार्य बढ़ जाता है। तो जितने अंग प्रत्यंग हैं जो सौ साल में थकने वाले थे, वो सौ साल में थकने के बजाय साठ साल में थक जाते हैं। अब जब साठ साल में थक जाते हैं तो आपका शरीर साठ साल में बुढ़ा हो जाता है, लटक जाते हो। और किसी तरह गलती से साठ के बजाय सौ जी भी लेंगे ना तो लटक करके जिएंगे। रोज भगवान से प्रार्थना करेंगे, हे भगवान भगवती माई किसी तरह उठा लो। <laughs> उस समय भगवान भी नहीं सुनता है, है ना। तो इतना जानते रहिए, ये तो हो गया। अब हमारा देखिए घरेलू कारण क्या है। घरेलू कारण, घरेलू कारण ये है ना कि शादी ब्याह हो जाता है तो बीवी को लेकर नैहर जाते हो, उसके अपने नहीं, उसके नैहर जाते हो तो वो पहुँच, तुम अपने मैडम को लिवा कर उसके नैहर में जाते हो। जब वो जाती है, दौड़ करके जाती है यहाँ से, जाते ही मम्मी से मिलेगी, पापा से मिलेगी, चाचा चाची सबसे मिलेगी, भैया से मिलेगी, है ना। बहन काम कर रही है तो उसके काम में हाथ बटाएगी, गोबरी पाटेगी, झाड़ू लगाएगी। पहुँचते ही ये सब काम करना शुरू कर देती है। लेकिन जब वहीं से अब अगले दिन वापस आती है ना, घर पर आती है तो मार नखरे दिखाता दिखाना शुरू कर देती है। कहती है यार दैया हमारा हाथ पैर दर्द कर रहा है, हम जा रहे हैं सोने। तो उसका हस्बैंड वहीं बगल में टुकुर टुकुर देखेगा, तू नहीं सोचेगा, वो सोचबे करेगा कि ये ससुरी यहाँ से जब अपने नैहर में गई तो इसकी वैलिडिटी ज़्यादा थी, ये ये इसकी बैटरी चार्ज थी, और जब वो वहाँ से घर वापस आ रही है, यहाँ अपने यहाँ आ रही है, तब तक इसकी बैटरी डिस्चार्ज हो गई, वैलिडिटी ख़त्म हो गई। तो वो अपने दिमाग में क्या है ना कि अपने दिमाग में उसके एक एक कारण सेट हो गया, अब वो परेशान रहता है, है ना। दूसरा कारण समझिए, दूसरा कारण ये है ना कि शादी ब्याह को लेकर के कुछ लोग बड़का ब्याह कर लेते हैं। बड़का ब्याह करने का मतलब है हिंदी मीडियम वाला अंग्रेजी मीडियम वाले से ब्याह कर लेगा, प्रॉब्लम खड़ी हो गई। हिंदी मीडियम वाला अंग्रेजी मीडियम से ब्याह करेगा तो प्रॉब्लम खड़ी है ना होगी। अब देखिए, हिंदी मीडियम वाला हिंदी मीडियम से करे चलेगा, ठीक है, अच्छा है, है ना। इंग्लिश मीडियम वाला इंग्लिश मीडियम से करे तो चलेगा, ठीक है, ये भी अच्छा है। लेकिन जब अक्ठू हिंदी मीडियम अक्ठू अंग्रेजी मीडियम, तब तो भाई वहाँ पर कॉम्बिनेशन ही नहीं बनता है। कॉम्बिनेशन कॉम्बिनेशन काहे नहीं बनेगा? मान लो आप खाना खा रहे हो, आप खाना खा रहे हो, आप इंग्लिश अंग्रेजी मीडियम के हो, है ना, खाना खा रहे हो, थोड़ा सा तीखा लगा, कहोगे वाटर लाओ वाटर, है ना। अब हिंदी मीडियम वाली क्या समझेगी, वो तो वाटर जनबे नहीं करती है, लाकर तुमको पाथर दे देगी। अब ससुरे चबाओ उसको, अपना तीताई जो है उसको ख़त्म करो, तो प्रॉब्लम हो गई ना। तो ये प्रॉब्लम हो जाती है। तो इसको लेकर के मनुष्य क्या है, अपने मानसिक तनाव को बढ़ा लेता है। मानसिक तनाव जब बढ़ जाता है ना तो उम्र कम होना तय है। इस मस्तिष्क को काम करना होता है और ये मस्तिष्क कम चलेगा तो सौ साल में थकेगा। ज़्यादा आप इससे काम ले रहे हो तो ये मस्तिष्क भी साठ साल में थक जाएगा। अब जब साठ साल में थक जाएगा तो बुढ़ौती कब आएगी? साठ साल में आएगी, है ना। लटक जाओगे, एक दिन जाना पड़ेगा। तो समझ गए ना। तो ये कारण होता है। इसको आप बाकायदा अपने दिमाग में बैठा लो और ज़्यादा तीना पाँची मत किया करो। लो, ये कह रहा है ससुरा गणित वाली मैडम ले आएंगे। अरे गणित वाली मैडम लाओगे ना तो गणित में तुमको समझाएगी। क्या कहेगी? कहेगी दो तीन पाँच मत करो, तीन पाँच मत करो, दो चार जड़ देंगे, नौ दो ग्यारह हो जाओगे, नौ दो ग्यारह हो जाओगे। तो गणित वाली मैडम लाओगे तो ये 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 यही सुनना पड़ेगा, तीन पाँच मत करो, दो चार जड़ देंगे, नौ दो ग्यारह हो जाओगे। समझ गए ना। तो चलिए अब टॉपिक पर चलो।